One piece का manga chapter 1068 के स्पॉयलर्स आ गए हैं और ये स्पॉइलर आधा रात को आया था और मैं सो गया था, तो इस वजह से वीडियो आने में लेट हो गया। खैर, मैंने संडे को जब वीडियो डाला था तो मैंने प्रॉमिस किया था कि नेक्स्ट वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है, लेकिन वो वाला वीडियो कल नहीं आ पाया क्योंकि वो वीडियो बहुत बड़ा था, मैं एडिट कर करके पक गया था और इस वजह से लेट हुआ। तो वो वीडियो तुमको कल देखने को मिलेगा, आज स्पॉइलर से काम चला लो। खैर चलो स्पॉइलर पे आते हैं। सबसे पहले जो है इस चैप्टर का टाइटल निकल के आता है जो कि होने वाला स्पॉइलर के हिसाब से ए जीनियस ड्रीम, और ये जो पूरा जो टाइटल दिया गया ना ये वेगापंक के ड्रीम के ऊपर बेस्ड है और इस चैप्टर में हमें वेगापंक का एक्चुअल ड्रीम भी मालूम पड़ेगा। इसके बाद जो कवर पेज का स्पॉइलर दिया जाता है जहां पर हमें यह बताया जाता है कि सीजर क्लाउन और जज ये लोग अपना फाइट जारी रखते हैं, साथ ही साथ वो लोग उन दिनों को भी याद करते हैं जब ये लोग मैड्स का हिस्सा हुआ करते थे। अब देखो, अगर तुम्हें नहीं पता कि मैड क्या है तो देखो one piece के वर्ल्ड में तुम्हें मालूम ही होगा चार टॉप के साइंटिस्ट है और इन चार टॉप के साइंटिस्ट के ग्रुप को जो है मैड्स कहा जाता है। अब ये चार साइंटिस्ट कौन कौन से हैं? Vegapunk, Caesar Clown, Vinsmoke Judge and Queen. हाँ, ये मोटा बलून भी है। खैर बैक टू द टॉपिक, जैसे कि मैंने पहले बोला टाइटल जो है रेफरेंस दे रहा है वेगापंक के ड्रीम के ऊपर। अब देखो वेगापंक का ड्रीम क्या है, उसका ड्रीम है पूरे वर्ल्ड में फ्री एनर्जी प्रोवाइड करवाना। प्लस वो इस चक्कर में अपने रिसर्च में इतना घुस गया कि उसने मिस्टीरियस एंशिएंट एनर्जी सोर्स के बारे में पता लगा लिया, जिस वजह से अब वर्ल्ड गवर्नमेंट इसको टपकाना चाहती है। और यही शायद वो मेन रीजन है जिस वजह से जो है वेगापंक लूफी से रिक्वेस्ट किया होगा कि उसको कहीं और ले जाए। खैर वेगापंक इस ड्रीम को लेके मैं एक चीज कहना चाहूंगा, भाई भले ही सकल सूरत जो है ओडा ने एल्बर्ट आइंस्टाइन से इंस्पिरेशन लेके लिया है, लेकिन इसके जो ड्रीम है ना वो तो निकोला टेस्ला वाले हैं। अब जिसको निकोला टेस्ला के बारे में नहीं पता तो वो उनका भी एक ड्रीम था कि वो पूरे वर्ल्ड में फ्री बिजली बांटना चाहते थे, जो कि उनका ये ड्रीम पूरा नहीं हो सका। वरना फिर आज के टाइम में ये जो बिजली का बिल जो तुम लोग देते हो ना वो तुम लोग को कभी नहीं देना पड़ता। खैर नेक्स्ट स्पॉइलर में हमें यह बताया जाता है कि जो साका है वो ऑर्डर देता है रिलीज करने के लिए S Snake, S Hawk and S shark को। Plus he also gives the control authority to Sentomaru. अब देखो मैं एक चीज कहना चाहूंगा, यहाँ पे कुछ चीजें निकल के आती है। सेंतुमारू को उसने कंट्रोल करने की अथॉरिटी दे दी है, मतलब ये कि फ्यूचर में ये जो सेंतुमारू है ये वर्ल्ड गवर्नमेंट को धोखा दे करके ये वेगापंक के साइड ही आ जाएगा और ये एक हिसाब से अच्छा ही रहेगा। खैर लूची जो है एटलस के ऊपर हमला कर देता है और जो एटलस है वो बहुत ही ज्यादा डैमेज्ड है। एटलस मतलब ये छोटी वाली बच्ची वाली वेगापंक जो कि साइज में बहुत ही ज्यादा बड़ी है, प्लस जीनियस तो है ही। अब यहाँ पर मेरा एक बात कहना है, तुमने ठीक है एटलस को डैमेज कर दिया, अबे जाके मेन वाले वेगापंक को करके दिखाओ फिर बताते हैं, वहां पे तो लूफी है। प्लस हमें फाइनल स्पॉइलर में ये भी बताया जाता है Luffy and Lucci's group run into each other At the end of the chapter. यही तो देखना बाकी रह गया था, यही तो मैं चाहता था, बिकॉज ये चैप्टर इतने टाइम से चीजें भले ही रिवील कर रहा था, प्लस ये जो आर्क की भी अगर मैं बात करूं चीजें रिवील कर रहा था पर एक्शन नहीं देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ एक बात बताऊं ना, जिस बंदे को लूफी ने उस वक्त हराया था जब उसको गियर तक ठीक से यूज करना नहीं आता था, उसने नया नया ही गियर यूज करना सीखा था और उस हालत में उसने कूट दिया। अब तो बे वो योंको है और रॉब लूची कोई एडमिरल नहीं है जो एक टाइम के लिए तुम सोचोगे भाई एडमिरल वर्सेस लूफी का फाइट देखने को मिलेगा, भाई कुछ नहीं मिलेगा। ये तो सीपी जीरो बन गया, सीपी नाइन से सीपी जीरो बन गया। अब लगता है ये वाला नौकरी भी जाएगा उससे, उसको पूरी तरह से हटा दिया जाएगा। बहुत गंदा तरह से कुटाने वाला है, मुझे फील आ चुका है। यहाँ पर मैं एक और चीज कहना चाहूंगा, देखो रॉब लूची का ना किस्मत खराब है भाई, वो कहीं भी जा सकता था। तीन ग्रुप्स थे, जोरो वाला ग्रुप था, सांजी वाला ग्रुप था और लूफी वाला ग्रुप था। अगर वो बाई चांस सांजी वाले ग्रुप में जाता तो एक टाइम के लिए उसके पास एक परसेंट होने से भी चांस रहता कि वो जैसा करके भी धोखाधड़ी दे करके वो रॉबिन को उठवा ले या मार दे। मतलब देखो यार एजेंट है तो असासिन वगैरह ये सब चीज तो आएगा ही ना, तो हो सकता है जैसे तैसे करके कर सकते थे। लेकिन ये लोग सीधे किसके पास गए, लूफी के पास। अब इस पर मुझे कुछ नहीं कहना, मुझे बस 1069 चैप्टर का वेट है कि क्या हाल हो रहा है। खैर नो ब्रेक है नेक्स्ट वीक, मतलब हमें जानने को मिलेगा कि रॉब लूची का क्या हाल होगा बहुत ही जल्द। तो फिलहाल के लिए जो है ये चैप्टर के स्पॉइलर तो यही निकल के आए हैं और मुझे चैप्टर का बहुत बेसब्री से इंतजार है। मैं देखना चाहूंगा कि एटलस बचती है कि नहीं। खैर वीडियो में लाइक सब्सक्राइब करना वो सब फॉर्मेलिटी पूरा कर देना और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर देना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।